हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम बात करेंगे आईबीडी नाम की एक बीमारी के बारे में, जिसको Inflammatory Bowel Disease बताते हैं। ये क्यों होता है, कैसे होता है, इसके क्या लक्षण हैं और इससे हम कैसे बच सकते हैं। मैं Dr. Manish Kak, Consultant- Gastroenterologist, liver specialist, Manipal Hospital Ghaziabad. तो फ्रेंड्स, आज 19 मई को वर्ल्ड आईबीडी मतलब Inflammatory Bowel Disease डे माना जाता है। ये क्या बीमारी है? ये एक ऐसी बीमारी है जो हमारे आंतों में छाले बनाती है, ज़ख्म बनाती है और जिसके कारण मरीज़ को लैट्रिन में ब्लड आता है। एक बार नहीं, कई बार आता रहता है। महीना, दो महीना, छः महीना, साल, दो साल, तीन साल से मरीज़ ब्लीडिंग लैट्रिन में करता रहता है, करता रहता है और दस्त लगे रहते हैं। दिन में पाँच बार, छः बार, आठ बार वो लैट्रिन जाता है और पेशेंट का वज़न कम हो जाता है, दो के जी, आठ के जी, दस के जी वेट लॉस और भूख ख़त्म हो जाती है, एकदम बॉडी माइनस में चली जाती है। तो कई बार इस संबंध में मरीज़ों को सिंपल एंटीबायोटिक, अमीबियासिस, जियार्डियासिस की दवाई दी जाती है, जिससे कि मरीज़ थोड़ी देर तो ठीक होता है लेकिन उसकी बेसिक बीमारी ठीक नहीं होती। इसका कारण होता है आंतों में छाले, आंतों में ज़ख्म। तो फ्रेंड्स, इसको अल्सरेटिव कोलाइटिस और क्रोन्स डिजीज़ करके दो बीमारियां होती हैं जो आईबीडी नाम की बीमारी को एक बनाते हैं। ये क्यों होता है? इसका कारण होता है कुछ तो हमारा जेनेटिक है, हमारे जीन है, हमारे पास बाय नेचर बाय बर्थ कुछ ऐसे जीन्स आते हैं जिससे हमारे आंतों में छाले बनने की टेंडेंसी आती है, अल्सरेशंस बनने की टेंडेंसी आती है और आंत फिर सिकुड़ जाती है, आंत का डायमीटर कम हो जाता है, जिसके कारण मरीज़ कभी-कभी ऑब्स्ट्रक्शन में, मतलब आंतों की रुकावट के कारण Hospital आता है और कई बार खूनी दस्त के कारण Hospital आता है। इसको डायग्नोस कैसे कर सकते हैं? इसके लिए एक सिंपल सा टेस्ट है, बेसिक सा टेस्ट है, उसको कोलोनोस्कोपी बोलते हैं या endoscopy बोलते हैं, जिसमें लैट्रिन के द्वारा एक कैमरा डाला जाता है और आंतों को देखा जाता है बारीकी से, और इसको डायग्नोस करने में मुश्किल से पाँच से दस मिनट लगते हैं। मतलब मरीज़ हमारे पास ऐसे भी आए हैं जिनको तीन तीन साल से खूनी दस्त हो रहे हैं, अमीबियासिस, जियार्डियासिस की दवाई चली है, कुछ लोगों को पाइल्स या हेमरॉइड्स की सर्जरी भी हो चुकी है या उसका ट्रीटमेंट भी हो चुका है, लेकिन फिर भी ब्लीडिंग बंद नहीं हुई। एक सिंपल टेस्ट से पूरा डायग्नोसिस हो जाता है और बीमारी को कंट्रोल किया जा सकता है। इससे बचने का उपाय है सही खाना खाना, जंक फूड अवॉइड करना, बाहर का खाना अवॉइड करना, टाइम पे खाना पीना, हेल्दी लाइफस्टाइल रखना। और कभी भी अगर ऐसा दिक्कत लग रहा है कि ब्लीडिंग बार बार आ रही है, कंट्रोल नहीं हो रही है, पेट में दर्द है, वेट लॉस हो रहा है, तो आपको तुरंत नज़दीकी डॉक्टर या Hospital में जाके आपका अपना एग्जामिनेशन कराना है और यदि लगे तो कोलोनोस्कोपी नाम का एक सिंपल टेस्ट है, कभी-कभी सीटी स्कैन भी करना पड़ता है, कभी-कभी लैट्रिन के कुछ सिंपल टेस्ट हैं जिसको स्टूल रूटीन बोलते हैं या स्टूल कैलप्रोटेक्टिन बोलते हैं। ये टेस्ट करके इस बीमारी को ईज़िली डायग्नोज किया जा सकता है और हमारे पास कारगर दवाइयाँ हैं, मेडिसिन्स हैं जिससे इस बीमारी को कंट्रोल कर सकते हैं, ब्लीडिंग कंट्रोल कर सकते हैं और मरीज़ का वेट गेन होता है, भूख वापस आती है और हेल्थ इम्प्रूव होता है। तो माय फ्रेंड्स, टू कंक्लूड मैं यही कहना चाहूँगा कि अपने सेहत का ख्याल रखिए और कभी भी ऐसा अनयूजुअल सिम्टम लगता है तो तुरंत नज़दीकी Hospital आइए या हमारे पास Manipal Hospital Ghaziabad आइए, तो हम आपका पूरा ख्याल रखेंगे और अपनी कोशिश, पूरी कोशिश करेंगे कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो। Thank you very much. नमस्कार।